नमस्कार दोस्तों, Online Stuff YouTube channel में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं adsense के ads dot T X T error के बारे में। अगर आपकी साइट adsense अप्रूव्ड है तो आपको adsense में you are earning at risk one or more of your site does not have ads dot T X T ऐसा नोटिफिकेशन आया होगा। तो इसे WordPress में और blogger में कैसे सॉल्व करना है ये हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो इस एरर को सॉल्व करने के लिए आपको अपनी वेबसाइट में ads dot T X T file add करनी है और इसमें ये जो कोड है वो पेस्ट करना है। लेकिन आपको इस कोड में सिर्फ एक चेंज करना है। ये जो पी यू बी के बाद में लिखा है उसमें आपको अपने खुद का पब्लिशर आईडी डालना है। अगर आपको अपना पब्लिशर आईडी नहीं मालूम तो आपको adsense में लॉगिन कर लेना है और उसमें आप अकाउंट्स में क्लिक करेंगे तो अकाउंट इन्फॉर्मेशन में आपको यहाँ पे अपना पब्लिशर आईडी मिल जाएगा। यहाँ से आपको अपना पब्लिशर आईडी कॉपी करना है और यहाँ पे पेस्ट कर देना है और ये जो कोड है ये आपको ads dot T X T file में डाल देना है। तो अब हम देखते हैं ads dot T X T file कैसे ऐड करना है। तो इसे करने के लिए आपको सी पैनल में लॉगिन कर लेना है और उसके बाद फाइल मैनेजर को जो सेक्शन है उसमें आपको जाना है। और अगर आपकी एक ही वेबसाइट है तो आपको public underscore H T M L का जो फोल्डर है उसमें जाना है। और अगर आपकी एक से ज़्यादा वेबसाइट है तो आपको अपनी वेबसाइट की फोल्डर में जाना है और वहाँ पे आपको एक नया फाइल ऐड कर लेना है। आपको यहाँ पे ऊपर ये जो ऐड न्यू फाइल का बटन दिख रहा है इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है और आपको यहाँ पे न्यू फाइल ऐड कर लेनी है और उस फाइल को आपको ads dot T X T नाम देना है। फाइल ऐड हो जाने के बाद हमें उसे एडिट करना है। आपको उस फाइल पे क्लिक करके जो एडिट का बटन है उसके ऊपर क्लिक कर लेना है और इस फाइल में हमें वो कोड पेस्ट कर लेना है। इसकी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप इसे कॉपी कर सकते हैं। यहाँ से कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर लेना है और सिर्फ आपको अपना जो पब्लिशर आईडी है वो यहाँ पे चेंज कर देना है। आपके खुद खुद का पब्लिशर आईडी यहाँ पे आपको डालना है। मैं यहाँ से अपना पब्लिशर आईडी कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पे आपको अपना पब्लिशर आईडी डाल के सेव चेंजेस के ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। आपकी एक से ज़्यादा वेबसाइट है तो सभी वेबसाइट में आपको सेम प्रोसीजर फॉलो करना है। और अगर आपकी वेबसाइट blogger में है तो आपको blogger डैशबोर्ड में लॉगिन कर लेना है। उसके बाद आपको सेटिंग्स का जो टैब है उस पर क्लिक करना है और उसके बाद में सर्च प्रेफरेंसेस का जो ऑप्शन है आपको उसमें जाना है और उसमें सबसे आखिर में मोनेटाइजेशन के नीचे जो custom ads dot T X T है उसे आपको अनेबल्ड कर लेना है और इसमें आपको सेम कोड यहाँ पे पेस्ट करके सेव चेंजेस करना है। blogger में भी आपके एक से ज़्यादा अगर ब्लॉग है तो सभी ब्लॉग के लिए आपको सेम प्रोसीजर फॉलो कर लेना है।
और उसके बाद हमारा ads dot T X T add हुआ या नहीं इसे देखने के लिए आपकी वेबसाइट की जो यू आर एल है आपको उसके आगे slash ads dot T X T डाल के एंटर प्रेस करना है। अगर आपको यहाँ पे ये कोड दिखाई दे इसका मतलब आपकी ads dot T X T file successfully add हो चुकी है। आप चाहे तो सभी वेबसाइट के इसी तरीके से चेक कर सकते हैं। उसके बाद थोड़ी देर बाद adsense में जो आपको जो नोटिफिकेशन दिखाई दे रहा है वो वहाँ से हट जाएगा। तो इस तरीके से आप ads dot T X T file अपनी वेबसाइट में ऐड कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और इसी तरीके के वीडियोस के लिए अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।